NewsClick की तरफ से ग्राउंड रिपोर्ट में इस समय हम खड़े हैं नांगल गांव में। वही नांगल गांव जहां एक तारीख को, एक अगस्त को एक छोटी बच्ची के साथ तथाकथित तौर पर बलात्कार हुआ और उसकी लाश को जला दिया गया। हमारे बगल में ही है शमशान घाट और उसके बाद से यह गांव संघर्षरत है, आंदोलन पर उतरा हुआ है। अभी हमें खबर मिली है कि यहाँ पर जो प्रोटेस्ट चल रहा है, जो विरोध धरना चल रहा है, इसे हटाने के लिए रक्षा मंत्रालय ने, क्योंकि पूरा का पूरा इलाका दिल्ली कैंट का है, उसने यहाँ पुलिस पर दबाव बनाया है कि यह धरना हटा दिया जाए।
मैंने बेटा मैं सब्जी लेने जा रहा हूँ और तेरी मम्मी घर पे गई है, वो आ रही है। कहता अच्छा पापा। पापा मम्मी ने पानी वानी लेकर आऊँगी। मैंने ले बेटा। मैंने आ रहा हूँ मैं पुल के नीचे से, ओके तेरी मम्मी आ रही है। मैं चले गया। अब मुझे पता नहीं था। इसको आई खबर छः साढ़े छः बजे। और पंडित जी वहाँ से आवाज़ दे रहे हैं इसको यूँ करके सारा। मैंने जा भाई, वो गई। पंडित जी क्या ये गई, क्या हुआ पंडित जी, कोई काम है? नहीं नहीं, आपकी लड़की गुजर गई। कैसे
आपकी लड़की?
गुजर गई? नहीं कैसे? करंट लग गया उसको। ये कहने लगी मैं तो हॉस्पिटल लेकर जाऊंगी, मैं तो वहाँ लेकर जाऊंगी। भाई करंट लगाया तो भाई सांस भी आ जाएगी, नहीं आएगी तो भाई ये तो देखा जाता। देखो उसने मना कर दी, कहता नहीं पैसे लग जाएंगे, पुलिस वाले ले लेंगे। अब उनने कर दी तैयारी, उनने लगा दिया आग। अब मैं बस्ती में भी जा रहा था, कहीं भी जाने नहीं दिया उनने, ताला लगा दिया। पहले तो उनकी बोतल दारू की, मीट,
शमशान घाट के अंदर था।
हाँ।
कह रही थी पुलिस।
पुलिस कह रही कि आप रेप
बीस हजार रुपये लिए जबरदस्ती बोल रहे
वे बोले कि बीस हज़ार रुपये ले लो। मैंने हमें नहीं चाहिए कुछ भी, हमें तो केस लड़ेंगे हमारी बच्ची का। न्यू कहे केस मत बढ़ाओ तो सब कैसे लड़वे को पैसे ना है, तो कूड़ा चुगती है, तू भीख मांगती है।
जब आप पहुंची तो बच्ची बेहोश थी या जान नहीं थी उसमें?
बाकी मुंह में के खून आ रहे, नाक में है क्या पानी मुंह में के चल रहा था, होठ काले, दांत बिछी पड़ी थी बच्ची के, हाथों पे निशान लग रहा बस।
आप यहाँ से
छोटा सा एक मंदिर जो बना।
यहाँ से लोग जो गए हैं, चिता लगा दी थी लड़की की तो वो आग बुझा रहे थे जो, उन्होंने बिल्कुल बंद कर दिया, जो बा, बाल्टियाँ पानी की डाल रहे थे, उनकी बाल्टियाँ फेंक दी उठा उठा के और उन पर लाठीचार्ज कर दिया। पहली बात तो ये। दूसरी बात, हमने आधे से ज़्यादा बॉडी बची हुई थी लड़की की, जो भी है, हमने बोला डॉक्टरी मेडिकल जो भी होता हो इसका वो करे। और एसीपी से हमने सवाल किया कि सर कौन से हॉस्पिटल में लेके गए हो आप? तो बोला नहीं, उसका कोई वो नहीं था, वो तो सब कुछ ख़त्म हो गया था वहीं पे। आपको किसने बोला है कि बॉडी है या उसका कोई पार्ट है?
उसी शमशान घाट में ये दूसरी घटना है। पहले दो लड़कियाँ द्वारका से आई थी, उस के साथ हुआ था, कोई ऑप्शन नहीं उठा था उनके लिए, कुछ भी नहीं हुआ था। और अब ये छोटी सी आठ साल की, नौवीं में लगी थी लड़की, नौ साल में, और ऐसा हुआ उसके साथ।
क्या काफ़ी लोग यहाँ वहाँ पानी भरने जाते हैं?
हाँ, पीने का पानी जो है हमारी दिल्ली कैंट के अंदर खारा पानी है बोरिंग का, मीठा पानी के लिए वहीं जाना पड़ता है शमशान घाट से आगे दिल्ली जल बोर्ड। पूरा गांव जाता है, औरतें जाती हैं, छोटे बच्चे जाते हैं और हादसे भी हो गए हैं, क्यों एक्सीडेंट हो जाता है।
तरफ से यहाँ मीनाक्षी लेखी सांसद हैं, गृह मंत्री के अंडर दिल्ली पुलिस आती है, किसी का भी कोई बयान नहीं आया।
मैडम, अभी तक ऐसी कोई प्रतिक्रिया हमारे सामने नहीं आई है कि केंद्र सरकार की साइड से कोई इस तरीके की प्रतिक्रिया हो ना। वो हमारे लिए मेरे ख्याल से आज तक वो हाथरस कांड पे ही नहीं बोल पाए हैं, तो यहाँ के लिए क्या बोलेंगे? हम तो नहीं उनको अपना मान सकते। सरकार इस जाति के लिए कभी बोलने का सोच ही नहीं सकती, ठीक है ना? क्योंकि वो मनुवादी लोग हैं, वो हमारे इसे जो शेड्यूल कास्ट के जो लोग हैं उनके बारे में कभी आवाज़ नहीं निकालेंगे।
इन्हें तो सबूत मिटाने थे क्योंकि इन्होंने रे, रेप किया है चार लोगों ने मिलके। वहीं पे चिकन बना रहे हैं, वहीं पे दारू की बोतलें रखी हुई हैं, सब कुछ वहाँ पे साफ साफ पुलिस वालों ने भी देखे हैं। और बल्कि बाहर पुलिस की गाड़ी खड़ी हुई है तो पुलिस भी आ गई, सब कुछ हो रहा है। पुलिस
पुलिस वहाँ थी उस समय?
चार गाड़ी आई हैं तुरंत, पुलिस सुनवाई भी नहीं कर रही है। एफआईआर भी तीन दिन बाद हुई है। तीन दिन बाद एफआईआर लिखने का क्या मतलब है, जबकि हम पुलिस स्टेशन में भी गए हैं, उन लोगों के साथ थाने के अंदर गए हैं, इन लोगों को पकड़ के वहाँ रखा हुआ है, वो रो रहे हैं दोनों मियाँ बीवी और उनको पति को लात मार लात मार रहे हैं नरेश गरोतिया एक सागरपुर का, और पुलिस वाले कुछ बोलते ही नहीं है उससे कि क्यों मार रहे हो, वो दम दबंगा ही दिखा रहा है सरेआम।
लेकिन वो क्यों मार रहा था?
वो इसलिए मार रहा था कि तुम केस वापस लो और बोलो बीस हज़ार रुपये ले लिए हमने, हम कोई कंप्लेंट नहीं करना चाहते और हमारी बेटी के साथ कोई रेप नहीं हुआ। और ऐसे ऐसे इनको इतना टॉर्चर किया है ना मैडम, आप इनकी हालत देखने लायक थी। वो तो हम जैसे जनता पीछे खड़े होके बोले कि इनको बाहर निकालो थाने से, तब गला भी खराब हो गया इनके चक्कर में चिल्ला चिल्ला के।
आप थाने गई थी?
हाँ जी मैडम जी, थाने गए थे रात को, हम छः सात लेडी से थाने गए थे यहीं नांगल की, तब इनको लेके आए।
दूसरे दिन इनको शाम साढ़े पाँच बजे छोड़ते हैं वो।
ऐसा लग रहा है हमें कि जैसे शासन और प्रशासन मिला हुआ है, वो इस देश के गरीबों को, महिलाओं को, मजदूरों को, किसानों को ये बताने के लिए आई है कि राजा तानाशाह होता है और कैसा होता है, वो अपनी तानाशाही दिखा रहे हैं, जिसका असर रोज़ लोगों पे हो रहा है। रोज़ इस देश में हजारों महिलाओं पे अत्याचार हो रहा है, हजारों गरीबों पे, हजारों मजदूरों पे, ये आपके सामने है जो हो रहा है।
जी, यहाँ कितने कितना बड़ा गाँव है, कितने लोग हैं, जातिगत हिसाब क्या है गाँव का?
जातिगत हिसाब अराउंड निन्यानवे परसेंट शेड्यूल कास्ट ही है इसमें।
शेड्यूल कास्ट में कौन सी कास्ट ज़्यादा?
इसमें शेड्यूल कास्ट में जो है वाल्मीकि और चमार ज़्यादा है यहाँ पे।
अभी तक सरकार की तरफ से कोई बयान, कोई ट्वीट, जो बात बात पे ट्वीट मोदी जी करते हैं, अमित शाह जी करते हैं, कुछ हुआ है क्या इस घटना पर?
मैम इस तरीके का कुछ हमें नहीं पता और तीन से चार, आज चौथा दिन है। आज जा कर के दिल्ली के शायद प्रदेश अध्यक्ष कोई आए थे, लोगों ने उनका बहिष्कार करके यहाँ से भगा दिया। क्योंकि जब इनसे अगर यहाँ पे जो यहाँ के सांसद है मीनाक्षी लेखी, चार दिन के बाद भी अगर वो यहाँ पे कोई किसी तरीके की जो है पता करने के लिए नहीं आ रहे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, बच्चे के साथ इतना बड़ा कांड हो गया, कोई उनकी तरफ से कोई आया नहीं। तीन चार दिन के बाद जब लोग जुड़े हैं तो वो आज आए हैं।
आगे क्या लगता है आपको क्या होगा, आपकी मांग क्या है?
हमारी मांग ये है, एक तो उन लोगों को तुरंत फास्ट ट्रैक में ये मामला चले, उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिले और आने वाले समय के लिए किसी और के साथ ऐसा ना हो तो पुलिस प्रशासन को टाइट किया जाए और इस तरीके का कुछ ना कुछ लो ऐसा बना जाए। हर बार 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 इस तरीके की घटनाएँ अभी हाथरस में घटी, अभी दिल्ली में और कितनी घटनाएँ ऐसी घट रही है, तो ये कैसे चलेगा? अगर सरकार का ये रवैया, या तो सरकार चाहती है ऐसा, या उन लोगों को क्यों बचाया दिया जाता है, या उनको क्यों ढिलाई बरती जाती है, इस तरीके के मामले में तुरंत के तुरंत एक्शन होना चाहिए।
बात बात पे ट्वीट करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी तक दिल्ली कैंट के नांगल गाँव में बच्ची के साथ हुए इस बर्बर कांड पर एक लाइन, एक लफ्ज़ न लिख पाए न बोल पाए। यह इलाका उनकी पसंदीदा मंत्री मीनाक्षी लेखी का, यहीं से वो सांसद हैं। उन्होंने अभी तक एक शब्द नहीं कहा। यहाँ पर गाँव वाले उत्तेजित हैं, एक शब्द उनके समर्थन में बोलने की ज़रूरत ना तो मीनाक्षी लेखी ने समझी और गृह मंत्री अमित शाह, जिनके अंदर आती है दिल्ली पुलिस, जिसकी काम पर सख्त नाराजगी है, गंभीर सवाल उठ रहे हैं, उन्होंने भी अभी तक कोई दखल नहीं दिया। हाथरस उत्तर प्रदेश में हुआ था। उत्तर प्रदेश में दलित बच्ची को जलाया गया था, सबूत मिटाया गया था। ठीक उसी तर्ज पर इस समय हम खड़े हैं शमशान घाट में, जहाँ 9 साल की दलित बच्ची को जलाया गया और उस पूरे केस को छुपाने की पूरी कोशिश दिल्ली पुलिस ने की। ये जो सब माहौल बनाया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश हो या दल, दिल्ली, हर जगह अगर बच्ची पिछड़ी समुदाय से आती है, अगर लड़की दलित समुदाय से आती है तो उसके प्रति पूरी की पूरी तरह से असंवेदनशीलता वैसे ही बनी रहेगी, क्रिमिनल साइलेंस उसी तरह से बना रहेगा। दोषियों को बचाने के लिए पूरा पुलिस प्रशासन, मोदी सरकार उसी तरह से मुस्तैद रहेगी।